ब्रेक के बाद आप सभी का आरोग्य मंत्र में एक बार फिर से स्वागत है। आइए अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। जी डॉक्टर साहब, एक और जो सवाल हमें अक्सर हमारे दर्शक पूछते हैं, हमारे व्यूअर्स पूछते हैं, क्योंकि आपने बात स्लिम टी की करी, वो ये कहते हैं कि हमें आयुर्वेदिक दवाइयाँ बहुत कड़वी लगती हैं, कुछ दवाइयाँ बहुत कड़वी लगती हैं, इसका क्या जवाब है?
जी। जी।
इस वजह से हम दवाइयाँ ही छोड़ देते हैं, हम दवाइयाँ आगे नहीं चालू।
देखिए, दवाइयाँ हैं, मिठाई नहीं है, जो कोई जो कुछ हम आपको देते हैं। पहली बात तो ये कि सारी दवाइयाँ कड़वी नहीं होती, कुछ ऐसी औषधियाँ हैं, नीम है, चिरायता है, कुछ और ऐसी चीज़ें हैं जो जिनमें कड़वाहट होती है, वो उसका प्राकृतिक टेस्ट है। लेकिन मेजॉरिटी ऑफ the herbs वो कड़वी नहीं है, वो एक उनमें अपना टेस्ट होता है। जैसे आप आंवला खाएंगे तो आंवले का थोड़ा खट्टा सा टेस्ट आएगा, आप हरड़ खाएंगे उसमें थोड़ा थोड़ा सा कड़वाहट, या कड़वा तो नहीं कहूँगा मैं बिल्कुल, लेकिन आएगा थोड़ा सा उसमें टेस्ट उस तरह का। आप कोई और हर्ब खाएंगे, आप धनिया खाएंगे उसमें अलग टेस्ट आएगा, आप अदरक का सौंठ का पाउडर लेंगे उसमें अलग टेस्ट आएगा, और इनका सबका मिक्सचर बनाएंगे तो कोई और तीसरा टेस्ट होगा। तो टेस्ट तो जड़ी बूटियों का है। तो पहली चीज़ तो ये कि जो आप दवाई खा रहे हैं वो दवाई है, वो कोई मिठाई नहीं है, वो कोई आपका कोई टेस्टी वो चीज़ नहीं है। और वो किस लिए ले रहे हैं कि आप अपने रोग को नष्ट करना चाहते हैं। तो रोग को जब नष्ट करना है तो आपको प्रॉपर मात्रा में दवाई लेनी चाहिए। टेस्ट के ऊपर मत जाइए। टेस्ट का कोई कई तरीके हम बताते हैं, आप शहद में मिला के ले लीजिए या पानी में घोल लीजिए, उसको पानी में घोल के पी जाइए, एक सेकेंड आपके जीभ पे टच होगा, नीचे चला गया, कहाँ फिर आपको टेस्ट उसमें आएगा। तो तरीके हम आपको कई बताते हैं, लेकिन उसका प्रॉपर लेना चाहिए।
जी।
अगर छोड़ देंगे तो कैसे ठीक होंगे बताइए।
जी।
जो आपका कारण है उसको ठीक करने के लिए हम आपको दवाई देते हैं, औषधि देते हैं, और उस औषधि को आप कहते हैं कि मुझे अच्छी नहीं लगती, मैं तो नहीं खाऊं उसको। तो अगर आप नहीं खाएंगे तो आप ठीक नहीं होंगे। तो ठीक होने के लिए तो खाना पड़ेगा, चाहे कुछ भी हो।
जी।
कई बार आपको जो है डॉक्टर के पास जाते हैं, अब डॉक्टर कहता है जी आपका तो ये गांठ हो गई, इसको ऑपरेशन करना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है।
बिल्कुल सही बात।
अब आप कहें जी मुझे तो ऑपरेशन अच्छा नहीं लगता, मैं तो नहीं कराऊंगा ऑपरेशन। तो आप नहीं कराएंगे तो आपका रोग और बढ़ जाएगा। तो जो स्थिति है आपकी उसको ठीक करने के लिए आप हमारे पास आते हैं और उसको ठीक करने के लिए हम आपको उपचार बताते हैं। तो वो उपचार ही अगर आप नहीं करेंगे, उसमें आपकी चॉइस नहीं है, आपको वो जो कुछ हम देते हैं वो लेना पड़ेगा, उसी तरीके से लेना पड़ेगा जिस तरीके से हम बताते हैं, तभी आप जो है स्वस्थ हो पाएंगे।
जी डॉक्टर साहब, तो मैं आशा करती हूँ ये बात हमारे सभी दर्शकों ने बहुत ध्यान से सुनी होगी और आपने बहुत ही अच्छे से बात उन्हें समझाई कि प्राकृतिक चीज़ों को, नेचुरल चीज़ों को जितना आप नेचुरल तरीके से लेंगे वही उसका एक सही इलाज होगा।
जी। हम्म। और दूसरी चीज़ क्या होता है कि पहली बार आप कोई चीज़ ऐसी खाते हैं जड़ी बूटी का, अगर पहले से माइंड में बिठा लेंगे कि ये तो अच्छा टेस्ट नहीं है तो वो अच्छी नहीं लगेगी।
जी। बिल्कुल।
आप पहले से आप टेस्ट बनाइए कि अरे ये तो बड़ा अच्छा टेस्ट है, पहले ऐसा तो मैंने कभी टेस्ट ही नहीं किया, इसमें तो तीखापन है, इसमें थोड़ा कड़वाहट है, अब हर चीज़ का टेस्ट होता है, करेला भी तो खाते हैं हम लोग, करेला भी कड़वा होता है, उसको खाते हैं, बहुत टेस्टी लगता है।
जी। बिल्कुल।
ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो टेस्ट माइंड में होता है, जैसा आप अपने माइंड को आप बोलेंगे वैसे ही काम वो करेगा।
जी। सही कहा आपने। बिल्कुल सही कहा आपने कि आधी चीज़ें माइंड में ही होती हैं।
जी।
और डॉक्टर साहब, मैं चाहूँगी कि आप हमारे दर्शकों को कुछ वेट कंट्रोल से रिलेटेड कुछ टिप्स दीजिए।
देखिए, टिप्स बहुत सिंपल हैं। सबसे पहले तो आपको अपना आइडियल वेट मालूम होना चाहिए। आप आजकल कहीं पर भी कैलकुलेट कर सकते हैं, जिसको कि हम हाइट के अनुसार वेट कहते हैं। आप इंटरनेट पे भी जाएंगे, वहाँ पर भी आपको मिल जाएगा। दूसरी चीज़, कैसे अपना आइडियल वेट रखें, सबसे पहली चीज़ है अपना खान पान, अपना भोजन जो है अपनी प्रकृति के अनुसार आपको करना है। कफ प्रकृति के हैं तो हल्का खाना खाना है, आप वात वाले हैं तो गरिष्ठ भोजन भी आप खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, उनका वजन नहीं बढ़ता है। और अगर आप जो है आपकी अग्नि जैसी है, अग्नि के अनुसार आप जो है भोजन करेंगे, वो बहुत ज़रूरी है। नियमित रूप से व्यायाम करिए। बहुत इंपॉर्टेंट है कि कभी कभार गड़बड़ हो भी जाती है, आखिर हम इंसान हैं, कभी कभार दिल करता है कोई पराठा खा लिया, समोसा खा लिया, कोई बात नहीं। आम पाचक चूर्ण जरूर खाइए। आम पाचक चूर्ण हमारा जीवा में भी मिलता है, आप यहाँ से मंगा सकते हैं, हमारी क्लिनिक्स पर मिल जाता है। आम पाचक चूर्ण तो सबको खाना चाहिए, सब अपने पास रखें उसको, उसको रोज़ जो है भोजन के पश्चात आप सेवन करें। या फिर उसके अलावा दूसरी चीज़ है कि माइंड को थोड़ा रिलैक्स रखना है, माइंड को भी जो है आपको बहुत ध्यान रखना है, माइंड से बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं।
जी।
और लास्ट में एक ही चीज़ मैं सबसे इम्पोर्टेंट कहूँगा कि हमेशा जितनी भूख है उससे थोड़ा कम ही खाइए। अगर आपको लगता है कि आप तीन चपाती खाएंगे तो अच्छा है कि आप दो ही खाएं। आप बिल्कुल जो है सुस्ती नहीं आएगी, कमजोरी नहीं आएगी। आपको देख, देखना, आप ये अगर प्रैक्टिस शुरू करेंगे तो आपको लगेगा कि आपका एनर्जी लेवल बढ़ गया है, आपका स्वास्थ्य बढ़ गया है, आपकी मन की प्रसन्नता बढ़ गई है।
जी।
तो ये थोड़ा सा नियम पालन करिए, खास तौर से उम्र जब आपकी बढ़ती है, चालीस के हो जाते हैं, पैंतालीस के हो जाते हैं, पचास के हो जाते हैं, उसके अनुसार खाना आपको धीरे धीरे कम कम खाना चाहिए।
जी। जी डॉक्टर साहब, आज के कार्यक्रम से तो मैंने खुद पर्सनली बहुत सारी नई चीज़ें सीखी हैं और मैं हंड्रेड परसेंट उनको इम्प्लीमेंट करने वाली हूँ।
जी।
और सबसे अच्छी बात यह डॉक्टर साहब, आप जो चीज़ समझाते हैं वो इतने सिंपल और लॉजिकल वे में समझाते हैं, तो शायद इसलिए वो लोगों के दिल को छू जाती हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने के लिए डॉक्टर साहब, धन्यवाद।
शुक्रिया।
तो दोस्तों, आज की आयुर्वेद की पाठशाला से हम यही लेसन सीख कर जाएं, यही लेसन लेकर जाएं कि चाहे आपको वजन कम करना हो या वजन बढ़ाना हो, दोनों ही अवस्था में आपको सोच समझकर सही तरीके का भोजन खाना होगा और अपनी प्रकृति के अनुसार भोजन खाना होगा। इस पथ में अगर आपको कोई भी परेशानी आए तो आप फ़ोन उठा के हमें कॉल कर सकते हैं। हमारा नंबर है zero one two nine four zero four zero four zero four. हमारा ईमेल एड्रेस है info at the rate Jiva dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot Jiva dot com. आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं और जीवा की मैगजीन परमायु को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज आरोग्य मंत्र में केवल इतना ही। मैं आशा करती हूँ आपको हमारा आज का कार्यक्रम बहुत पसंद आया होगा। हम आपके सामने हाजिर होंगे एक और नया विषय लेके, एक और नया सब्जेक्ट लेके। तब तक के लिए आप खुश रहें, सुखी रहें और समृद्ध रहें। नमस्कार।